Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको Simple Blouse की कटिंग करना बताऊंगी। ये मैंने 80 सेंटीमीटर कपड़ा लिया है और इसको मैंने फोल्ड किया है। ये देखिए, ये फोल्ड किया है और इसमें इधर साइड से किनारी है और इधर किनारी इसमें नहीं है। मैंने इसको इस ढंग से फोल्ड किया है कि नीचे का पल्ला ऊपर के पल्ले से आधा इंच बड़ा है। ये देखिए, अब ये नाप है, नाप को बराबर से ऐसे फैलाना है। सबसे पहले इसमें चौड़ाई नापी जाएगी। चौड़ाई इसकी सत्रह इंच है। अब इसमें डेढ़ इंच इधर बढ़ाया जाएगा और डेढ़ इंच इधर बढ़ाया जाएगा। ये देखिए, डेढ़ इंच इधर बढ़ाना है और डेढ़ इंच इधर बढ़ाना है सिलाई के लिए। अब इसकी टोटल चौड़ाई बीस इंच रखनी है। अब बीस इंच पे ऐसे निशान लगाना है। ये बीस इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ। इधर भी मैं बीस इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब ऐसे सीधी लाइन खींचनी है। अब इसको कपड़े को ऐसे फोल्ड किया जाएगा। अब नाप में लंबाई नापी जाएगी। लंबाई साढ़े बारह इंच है। अब आधा इंच सिलाई के लिए इधर लिया जाएगा और डेढ़ इंच नीचे लिया जाएगा, तो टोटल लंबाई दो इंच बढ़ानी है। अब मैं लंबाई साढ़े चौदह इंच करूँगी। साढ़े बारह इंच लंबाई तैयार है, दो इंच बढ़ाकर साढ़े चौदह इंच लंबाई करूँगी और ये लंबाई पीछे के पल्ले से नापी जाएगी, ये यहाँ से। जो पल्ला छोटा है पीछे का पल्ला, उसी से लंबाई नापी जाएगी। अब साढ़े चौदह इंच पे निशान लगाकर अब मैं सीधी लाइन खींच रही हूँ। अब मैं इसमें कंधे का निशान लगाऊंगी। कंधे का निशान मैं छः इंच पे लगा रही हूँ। अब आर्म होल का निशान लगेगा। आर्म होल का निशान सवा छः इंच पे लगा रही हूँ। अब इसको स्क्वायर शेप में देना है। स्क्वायर शेप में देने के बाद इसको गोल करना है। ऐसे गोल करना है।
अब मैं इसमें गले का निशान लगाऊँगी। गले का निशान मैं पौने तीन इंच पे लगा रही हूँ। अब इसकी कटिंग की जाएगी। जैसे मैं कटिंग कर रही हूँ, ऐसे ही आपको भी अपने कपड़े में कटिंग करना है। ये गले का निशान मैंने लगाया था, अब इसमें कट का निशान मैं लगा दे रही हूँ। अब देखिए, जो बड़ा पल्ला है वो आगे का पल्ला है और जो छोटा पल्ला है वो पीछे का पल्ला है। ये बड़ा पल्ला है, ये आगे का पल्ला है। ये गले का निशान पौने तीन इंच पे मैंने लगाया है। अब इधर से मैं छः इंच पे लगा रही हूँ। अब इसको भी मैं स्क्वायर शेप में बनाऊंगी। स्क्वायर शेप में बनाने के बाद इसको मैं गोल बनाऊंगी। अब इसकी मैं कटिंग कर रही हूँ। अब इधर से आधा इंच लेकर इसमें निशान लगाना है। अब इसकी कटिंग की जाएगी। इसको काटने से बाजू की फिटिंग अच्छी आती है। अब इधर से कटिंग की जाएगी। अब इसमें प्लेट का निशान लगेगा। आपको इंची टेप ऐसा गले की तरफ से रखना है, ये गला है, गले की तरफ से इंची टेप ऐसे सीधा रखना है। सीधा रख कर दस इंच पे निशान लगाना है। ये दस इंच पे मैंने निशान लगा दिया है। दस इंच के बाद नीचे जितना बचता है उस पर निशान लगाना है सीधे। अब और जो तीन निशान बच रहे हैं उसको ऐसे सेट कर लेना है। ये देखिए मैंने सेट कर लिया है। सेट करके अब इसको ऐसे तिरछा निशान लगाया जाएगा।
इधर सीधा निशान लगाया जाएगा और इधर आर्म होल की तरफ़ निशान लगेगा ये। ये चारों निशान लग गए हैं। अब दूसरी तरफ़ निशान लगाने के लिए जैसे मैं निशान लगा रही हूँ, ऐसे ही आपको भी अपने कपड़े में लगाना है। अब ऐसे पलट कर निशान से निशान को मिला देना है। दोनों साइड में निशान लग गए हैं। ये पीछे का पल्ला है, इसमें मैं गले का निशान बनाऊँगी। इसमें मैं चौकोर गला बनाऊँगी। मैं गले का निशान आठ इंच पे लगा रही हूँ। अब इसको भी ऐसे स्क्वायर शेप में बनाना है। अब इधर से मैं दो इंच पे निशान लगा रही हूँ। ऐसे निशान लगाने के बाद इंची टेप ऐसे रख कर सीधा निशान लगाना है। अब चौकोर गले का निशान लग गया है, अब इसकी मैं कटिंग करूँगी। आप अपने हिसाब से जो आपको पसंद हो वो गला बना सकते हैं।
अब इसमें प्लेट का निशान लगेगा। आपको ऐसे इंची टेप रखना है और साढ़े चार इंच पे निशान लगाना है। अब दूसरी साइड जैसे मैं निशान लगा रही हूँ, ऐसे ही आपको भी लगाना है। ऐसे निशान से निशान मिलाना है। अब दोनों निशान लग गए हैं। अब बाजू की कटिंग होगी। इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। अब नाप में लंबाई नापी जाएगी बाजू की। बाजू की लंबाई साढ़े छः इंच है और इसकी चौड़ाई सवा छः इंच है। अब मैं साढ़े आठ इंच पे लंबाई का निशान लगा रही हूँ। इसमें बाजू में आधा इंच ऊपर सिलाई में जाएगा और डेढ़ इंच नीचे मोड़ने में जाएगा, तो टोटल लंबाई दो इंच बढ़ानी है। अब ऐसे सीधी लाइन खींचनी है। अब इसकी चौड़ाई सवा छः इंच है, तो मैं एक इंच मार्जिन लेते हुए सवा सात इंच पे चौड़ाई का निशान लगाऊँगी। मैं कपड़ा थोड़ा सा और आगे कर ले रही हूँ चौड़ाई को पूरा करने के लिए। ये देखिए चौड़ाई पूरी हो गई है। अब तीन इंच ऐसे मैं निशान लगा रही हूँ। अब इसमें ऐसे गोल बनाया जाएगा। अब ये चौड़ाई नापी जाएगी इधर से मोहरी, ये पाँच इंच है, एक इंच मार्जिन लेते हुए छः इंच में मैं निशान लगा रही हूँ। अब इसको ऐसे तिरछा निशान लगाना है। अब इसकी कटिंग की जाएगी।
अब यहाँ से थोड़ा सा कट का निशान लगाया जाएगा। अब पौन इंच लेते हुए ऐसे निशान लगाना है गोल। अब इसमें दो पल्ले लेने हैं। ये देखिए दो पल्ले मैंने ले लिए हैं। ऐसे दो पल्लों को पकड़कर इसकी कटिंग की जाएगी। बाजू कट गई है, ये पीछे का पल्ला है और ये आगे का पल्ला है। अब ब्लाउज की कटिंग हो गई है।